hello students welcome to the new fourth class so students today i am going to start our first drawing topic of class fourth i teach you how to draw frog drawing in an easy way so watch my video carefully first we will start the frog's face first we will start the frog's face first we will make an oval shape we have made an oval shape like this free hand we have to draw free hand drawing now we will make a free hand oval shape now we will make a free hand oval shape now we will make an eyes for the eyes we will use coin we will keep this line on the top second eye now we have to draw the shape सब्सक्राइब कर दो है कि प्रॉब करना है यह अब यह लाइन रब कर देंगे अब हम इसमें एक स्माईली दिखाइंगे प्रॉब के फेस में स्माईली दिखाएंगे अब हम कि शेपन तोला ठीक कर लेगा है इसमाइली दिखाएंगे फ्राउक के शेप में अब हम नीचे बिग ओवल शेप बनाएंगे प्री हैंड से हम ड्रॉब करेंगे प्री हैंड ड्रॉब ओवल शेप लाइक दो यह देखें लाइक हैंड से यह अब हमने ओवल शेप लॉब किया है अब हम यह वाली लाइन है इसको अफेज को रभ कर देंगे यह अब नब कर दी ओवर लप लिए आइस दिखानी है इसमें आइबॉल दिखाने हैं अब स्टार्ट करते हैं इसके लेंगे नमबर टू टाइप ऐसे लेंगे वह बनाए अपोजिट साइड वाल अपोजिट साइड से टू बना दी हमने यह यह देखिए कि दूसरे साइड से भी हम ऐसे बनाएंगे यह टू नमबर टू अब हमने इसके लिंप बनाने अब हम फ्रॉक की फ्रेंट साइड ड्रॉ करेंगे तो उसके लिए हमने लाइन देखिए इस टरह से लाइन ड्रॉ किया हुए हमने इस फ्रोडा करव लेने लाइन में यह ड्रॉ करनी है अब यहां से मिने अ यह स्ट्रेट लाइन्स नहीं कर्ब में लेने हैं थोड़ी है अग्राइंग कंप्लीट होगी अब हमने कल्रिंग स्टार्ट करनी है तो कल्रिंग स्टार्ट करने के लिए लाइक ग्रिंग करेंगे पूरी बॉलोगा बॉड़ी में और डाग ग्रिंग कहीं शेट दिखाना है में डाक टोन दिखानी होगी कॉनर साइड और यलो कलर से हम लाइटनिंग देंगे जैसे कि वाइट बेस है यह फ्लैट सर्फ्रेस है तो यहां पर हमारा कोई टेक्चर नह अब हम कल रिंग स्टार्ट कर दिया हमने अपना आइस की तंसे जारो तंसे गलबा अब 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 अ है मुं सब से पहले सबसे पहले हम आउटलाइन कर लेंगे कर साथा कलर से आउटलाइन देगे हमने तक अब हम नीक और न कर लाय निकाल ला है कुछ कोंटा का दिहान रखन 對 नेतने हम द्लान ऑ कर लेंगे है इसे कि ही टॉपीक है हमारा फ्राट ड्रॉएंग फ्रस् टॉपीच फ्लस क्लास कर इसी तरह से एक टॉपीक के अंदर आपकी दो पिच्छ ड्रॉएंग है फ्रस्फ फ्रॉग है, एंड शेकीन है हमारा रैबिट ड्रॉएंग आउटलाइन कर लेंगे पहले हम कोलर साउटलाइन कर लेंगे करने में आसानी रहेगी इजी रहेगा हिर ले दिए representedलाइन कर लेंगे दिन वेंगे जर पैंक, भ scrुच आख निए मैं। जर जर भी ओन्मलाए सिल मले पनाई। को जर्ञें को पनाई का सकति है रह बु़ाँ llamठें दिया जर जर हुपा. ji यु़े बहु़ेर हु़े रहा़ हु़ी तो यह लास चल्राइब कि याई नियूज करेंगे हम यळो कलर यूज करेंगे उसके में इसमें इसमें कलरी में थोड़ से ड्राइटनेस आजाएगी यालो कलर यूज करेंगें से कर दो हो वे पार झाओ कर दो अूर्ब आप नूर्ब कर दो कर दो एक कर दो कर दो झाल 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 यूज़ करेंगी डाक ग्रीन कलर हमने बस क्या करना है लाइट बीन कलर से आउट लाइन करने झाल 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 तो अब हमारी कर्लिंग हो गए कम्टीट अब हम आउट्लाइंग करेंगे ब्लैक स्केश पैन से स्केश पैन नहीं है मेरे पास में मार्कर से करूंगे झाल कोई भी ड्राइंग आप करते हैं लास्ट तच आप मार्कर पैन से नहीं देंगे स्केश पैन से ही देंगे क्या क्यास पता है पता है झाल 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 यहां पर आउट्लाइन करते हैं हमने ध्यान रखना है यहां पर यह वाली लाइन को ब्लैक नहीं करना है यहां से अटैश नहीं करना है कि यहां से इसकी लिम्स जा रहे हैं कि अधिन अग्याइब भी जाएं अब आपको क्या करना है जैसे मैंने बनाएं आपको कॉपी करना है फॉलो करना है ब्रॉइंग की प्रेक्टिस करनी तो अभी आप घर में हो फ्री हो फ्री टाइम में कलरिंग की प्रैक्टिस करो अच्छे से हमारा फ्रॉग रेडी हो गया बनकर तो आज के लिए इतना ही नेक्स डॉइंग के साथ में मिलूंगे आपको तो गुडबाई स्टे होम स्टे सेव